हेलो एवरीवन, स्वागत है आपका अपने ही चैनल में जिसका नाम है cricketexpert। तो अभी हम बात करने वाले हैं यूरोपियन क्रिकेट लीग में होने वाले पहले सेमीफाइनल मैच की। यहाँ पर मैं आपको बता दूं, सी साइड सीसी और Linkoping CC एक दूसरे के खिलाफ भिड़ते हुए दिखेंगे। यही मैच 21वां मैच हमने कवर करा, बिल्कुल सेम टीम एक दूसरे के खिलाफ भिड़ती हुई हमें दिखी। Linkoping ने यहाँ पर बॉलिंग बहुत तगड़ी करवाई पर बैटिंग इतनी बढ़िया नहीं कर पाई। और यहाँ पर अगर मैं सी साइड सीसी की बात करूँ तो भैया इनकी बैटिंग अगर आप देखोगे तो प्लेयर्स ने रन मारे, पर वही है कि बॉलिंग में वैसे ना कवर तो कर लिए पर विकेट उन्होंने नहीं चटकाई। विकेट सेक्शन सिर्फ और सिर्फ ए हुसैन ने पिछले मैच में विकेट चटकाई और किसी ने नहीं चटकाई। Linkoping ने पिछले मैच में सी साइड सीसी के 9 विकेट चटका दिए थे, तो बहुत बढ़िया इनकी बॉलिंग रही थी। पर वही है बैटिंग डिपार्टमेंट कोशिश पूरी थी भैया जीतने की Linkoping की भी, क्योंकि ए नायक ने बहुत तगड़ी तरीके से बैटिंग करी वहाँ पर और आदिल असगर ने भी तगड़ी तरीके से बैटिंग करी, पर आखिरी में आके क-, मतलब, अ, सेटल नहीं कर पाए स्कोर। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो ये ऐप कौन सी है, ये है भैया मैच ऑन ऐप। आप आराम से यहाँ पर इस ऐप पर जीत सकते हो। नीचे आपको link description plus comment box में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर अगर आप ज्वाइन होते हो प्लस साथ में मेरा referral code डालते हो जो है cricketexpert, तो आपको मिलेगा 100 रुपये बोनस प्लस आपको मिलेगा Giveaway. आज Giveaway है आज, क्योंकि आखिरी मैच यही है, मतलब आखिरी दिन है। तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं, अगर आप इस मैच में अपनी ग्रैंड टीम लगाते हो, ग्रैंड लीग में टीम लगाते हो, तो यहाँ पर उन सब प्लेयर्स को Giveaway, मतलब उन सबको तो नहीं, Giveaway मिलेगा उनको जो अगर मुझे स्क्रीनशॉट भेजते हैं कि हाँ भैया हमने ग्रैंड लीग में टीम लगाई है। पहली बात ये। दूसरी बात ये कि, अ, जो कहते हैं कि भैया मेरी रैंक आई है सबसे ऊपर, मतलब जितने भी स्क्रीनशॉट्स मुझे आएंगे उसमें सबसे ऊपर रैंक आपकी होनी चाहिए, या नहीं तो सबसे नीचे रैंक आपकी होनी चाहिए। दो कंडीशन है, या तो सबसे ऊपर अगर आपकी रैंक होगी तब आपको Giveaway मिलेगा, या तो सबसे नीचे आपकी जब रैंक होगी तब आपको Giveaway मिलेगा। और सबसे नीचे रैंक कैसे, सबसे नीचे रैंक ऐसे कि आप जो है, अ, आपके सारे के सारे प्लेयर्स खेलने चाहिए। सबसे पहली बात तो ये, ऐसा नहीं कि, अ, कोई भी प्लेयर नहीं खेल रहा और ऐसा, ऐसा नहीं होना चाहिए। आप टीम की फ़ोटो भेजोगे मुझे, प्लस अपनी रैंक की फ़ोटो भेजोगे, प्लस अपने यूज़र नेम भेजोगे। तो और भेजने कहाँ पर हैं, भेजने आपको टेली, अ, telegram पर लिंक मिल जाएगा आपको, इंस्टाग्राम, मेरे इंस्टाग्राम हैंडल का, वहाँ पर आपको मुझे भेजने हैं स्क्रीनशॉट्स। तो जो भी होगा, अ, वो आपको वहाँ पे Giveaway मिल जाएगा। Giveaway है कितने का, 300 रुपये का Giveaway है, जैसे मैं आपको बता चुका हूँ। 150 रुपये मिलेंगे भैया जो आएगा सबसे पहला, और 150 रुपये मिलेंगे जो आएगा सबसे आखिरी में रैंक में, ठीक है। तो यहाँ पर नीचे आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, वहीं से आप जो है जुड़ सकते हो। यहाँ पर अभी जो है हम पूरी की पूरी डिटेल डिस्कस कर लेते हैं।
तो सेमीफाइनल मैच है सी साइड सीसी और यहाँ पर Linkoping CC के बीच में हमें खेलता हुआ दिखेगा। यहाँ पर डेढ़ बजे में मैच लाइव देखने को मिलेगा। किवाबर्ग गोटनबर्ग में मैच आपको लाइव देखने को मिलेगा। pitch report की अगर मैं बात करूँ, न्यूट्रल पिच आपको दिखाई देगी, कभी बैट्समैन ऊपर कभी बॉलर ऊपर। ऐसा कुछ नहीं है कि भैया सिर्फ और सिर्फ बॉलिंग फ्रेंडली है, सिर्फ और सिर्फ बैटिंग फ्रेंडली पिच है, बिल्कुल भी ऐसा नहीं है। और सिंथेटिक पिच है तो ऐसे ही मतलब आर्टिफिशियल पिच ऐसे ही काम करती है जैसे कर रही है। और यहाँ पर अगर मैं बात करूँ वेदर रिपोर्ट की तो कोई भी चांस नहीं है अभी तक रेन के। Telegram अभी तक आपने Telegram नहीं ज्वाइन करा है मेरा, तो यहाँ पर आप बहुत अपडेट्स मिस कर रहे हो। तो इसी वजह से जो है Telegram Channel ज्वाइन कर लो, सारी की सारी अपडेट आपको वहीं पर मिलेगी। Giveaway अगर आपको समझ अभी भी नहीं आया तो वहीं पर Telegram पर मैं वॉइस मैसेज छोड़ दूंगा, उसे कर दूंगा मैं पिन वहां पर, वहीं पर आप जाकर सुन सकते हो कि भैया कैसे Giveaway होने वाला है। Linkoping की अगर मैं बात करूं तो यहाँ पर मैं आपको बता दूं इस टीम ने खेले छः मैच, जीते तीन, हारे तीन। यहाँ पर स्टार्टिंग के तीन मैच जीत कर आ रही है, कल के तीन मैच तीनों के तीनों मैच हारी है ये। पर यहाँ पर आपको प्लेयर्स दिख जाएंगे वो जो भैया आपको बढ़िया परफॉर्म करता हुआ देंगे। यहाँ पर ए नायक आपको ओपन ही करता हुआ दिखेगा, दस उन्नीस बारह रन के साथ एक विकेट, दो रन एक रन के साथ एक विकेट और चवालीस रन। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ तो भैया ये बॉलर अब शायद ही बॉलिंग करवाए, मुश्किल है, पर हो सकता है आज के मैच में एक ओवर करवा जाइए। साद खान हमारे पास है, इस प्लेयर को अगर आप रखना चाहो तो रख सकते हो, पर उसके इसके अलावा भी कई बहुत बढ़िया बढ़िया प्लेयर अब हमारे पास हैं। आदिल असगर की अगर मैं बात करूं पच्चीस उनतीस तेईस जीरो और सोलह। यहाँ पर अगर मैं बात करूं ए मुश्ताक, इस प्लेयर की मैं बात कर रहा हूं, ये प्लेयर आपको बॉलिंग करवा के दे सकता है। एक विकेट और दो विकेट इसने चटकाई हैं पिछले दो मैचेस में, तीन विकेट इसने चटकाई हैं। बी पाटिल की अगर आप बात करो बाईस तेईस एक और अब आ, वैसे ऊपर के प्लेयर्स बहुत तगड़े हो चुके हैं तो इसकी बैटिंग नहीं आई है अभी तक। पिछले दो मैचेस में बैटिंग नहीं आई इसकी पिछले एक मैच में। उसके बाद आदिल शाह की अगर मैं बात करूँ तीस रन इसने मारे हैं जिस एक मैच में खेला। उसके बाद एम मोइज़ आपको बॉलिंग करवा के देगा भैया, बैटिंग भी करके देगा अगर आती है इसकी बैटिंग तो। बत्तीस रन एक विकेट जीरो चार नौ और फिर यहाँ पे दो विकेट यहाँ पर भी हमारी टीम में था। एम मोइज़ को वैसे मैं छोड़ना नहीं चाह रहा हूँ, पर अगर आप चाहो तो भैया छोड़ सकते हो इस प्लेयर को, इसकी जगह ज़हूर सबूर या तो जेड हुसैन ले सकते हो, ये दोनों प्लेयर आपको तगड़े दिखेंगे। यहाँ पर पुनीत की अगर मैं बात करूँ चार एक विकेट के साथ दो विकेट के साथ, फिर उसके बाद दो रन के साथ दो विकेट और पिछले मैच में एक विकेट। फिर उसके बाद मुसाब पाँच रन एक विकेट एक रन दो विकेट एक रन एक विकेट आठ रन एक विकेट और एक विकेट। यहाँ पर अगर आप देखो ये ये आपको विकेट टेकर जो है इस टीम के वो आपको दिख जाएंगे, एक विकेट एक विकेट एक दो विकेट एक विकेट और एक विकेट। यहाँ पर अगर आप देखो ए नायक आपको बॉलिंग करवा के दे सकता है, एक ओवर आप ए नायक का मान के चलो, एक ओवर आप मान के चलो ए मुसाब का, ठीक है। दो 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 और दो, ये चारों के चारों प्लेयर्स दो दो ओवर करवाने वाले हैं। आठ ओवर ये और ए ए मुश्ताक का एक ओवर मान के चलो और ए नायक का, यानी तो ए नायक दोनों ओवर कर जाएगा या तो ए मुश्ताक दोनों ओवर कर जाएगा। तो वो उस हिसाब से अगर आप देखो तो हमारे पास कितने छः प्लेयर इस टीम के हैं, तो छः हम अगर रखना चाहें तो ट्राई करो कि ये छः के छः रखो। बैटिंग में अगर आप देखो तो ए आदिल असगर अगर आप रखना चाहो तो ये रख सकते हो, और आपको कोई प्लेयर दिखेगा नहीं यही, क्योंकि आदिल अंकित नायक आपको बॉलिंग भी करवा के दे देगा, बैटिंग भी करवा के दे देगा, आमिर मुश्ताक आपको बैटिंग करवा के दे देगा, चौथे नंबर पर आएगा, प्लस बॉलिंग भी कर देगा। उसके बाद एम मोइज़ पुनीत, फिर उसके बाद एम मुसाब और एम अरशाद, इन्हीं चार प्लेयर्स ने अभी तक विकेट चटकाई है। एक आधी विकेट जो चटकाई है वो ए नायक और ए मुश्ताक ने चटकाई है, और इनने कोई चेंजेस ज़्यादा बड़े करे भी नहीं है कि भैया बॉलिंग डिपार्टमेंट में इतने अटपटे से चेंज कर दियो, ऐसा कुछ भी नहीं है। देखो पिछले मैच में जो है यहाँ पर एस सिद्दीक ने बॉलिंग करवाई, तो यहाँ पर एक ओवर इससे करवाया गया और ए नायक से एक ओवर करवाया गया। तो यही मैं कह रहा हूँ, ए नायक आपको एक ओवर करके दे सकता है, और हो सकता है कि भैया आमिर मुश्ताक से एक ओवर करवाया जाए। ये दोनों बॉलर्स जो है एक एक ओवर बांट सकते हैं और आपको सारे के सारे बॉलर आपको कंप्लीट बॉलिंग करते हुए दिखेंगे। यहाँ पर आपको एम मोइस बॉलिंग करता हुआ दिखेगा, पर वो होगा कि भैया बॉलिंग करेगा इस मैच में, आज के सेमीफाइनल मैच में। उसके बाद अगर आप यहाँ पर देखोगे तो यहाँ पर है हमारे पास एम मोइज़ ने बॉलिंग करवाई है, ए नायक, एम मुश्ताक, फिर उसके बाद पुनीत और एम अरशाद। यही आपको पांच बॉलर जो हैं यही आपको कंसिस्टेंसी से बॉलिंग करवाते हुए दिखेंगे। ए नायक की जगह आपको दूसरे कोई बॉलर आता हुआ दिख जाएगा, और कोई ऑप्शन है नहीं। एम मोइज़, जैसे मैंने आपको दोबारा बताया, एम मोइज़ को आप ड्रॉप कर सकते हो। मैंने कल शाम को ही बोला था आपको कि भैया कल भी आप एम मोइज़ को ड्रॉप कर सकते हो अगर करना चाहो, पर उसने कुछ ना कुछ करा एम मोइज़ ने कल भी मैच में। अब यहाँ पर एम मोइज़ यहाँ पर आप देख सकते हो भैया दो विकेट इसने चटकाई हैं। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये प्लेयर भैया बहुत तगड़ा है। यही पांच बॉलर आपको बॉलिंग करवाते हुए दिखेंगे ज़्यादातर, और कोई आपको दिखाई देगा नहीं। एस सिद्दीकी को खिलाया गया था तो वहाँ पर उसने बॉलिंग करवाई, और इस मैच में एम मोइज़ ने बॉलिंग नहीं करवाई थी। सेकंड लास्ट मैच में, लास्ट मैच में तो एम मोइज़ ने बॉलिंग भी करवाई और यहाँ पर विकेट भी लेकर गए। ए मुश्ताक ने विकेट ली। यहाँ पर अगर आप देखो तो ये पांच बॉलर, और यहाँ पर वही जो मैं आपको कह रहा हूँ आमिर की जगह जो है ए अंकित नायर आपके पास आ सकता है, और या या तो दोनों के दोनों प्लेयर एक एक ओवर बांट सकते हैं। सी साइड सी सी छः मैचेस हुए, छः के छः मैचेस जीती है टीम, अभी तक अनबीटेबल रही है। देखो सेमीफाइनल में क्या होता है, क्या शायद पता है अनबीटेबल चली जाती है टीम, क्योंकि हर एक टूर्नामेंट में जैसे मैंने आपको बताया अभी तक जो ड्रीम इलेवन के हुए है कोई एक ना एक टीम जो है अनबीटेबल जा ही रही है। तो हो सकता है भैया इस इसका जो गोटेनबर्ग वाली जो सीरीज़ चल रही है उसमें सी साइड सी सी ऐसी कोई एक टीम हो। यहाँ पर अरफान अरीफ की अगर आप बात करो तो ये प्लेयर आपको ओपन करता हुआ भी दिख सकता है, पर अब बहुत कम चांसेस हैं क्योंकि उमर चौधरी वापस आ चुके हैं, जैद हुसैन वापस आ चुके हैं, तो ये प्लेयर्स जो हैं यहाँ पर अब आपको ओपन करते हुए दिख सकते हैं। तो ए आरिफ आपको तीसरे चौथे नंबर पर दिख जाएगा, एम गुलामी आपको ओपन ही करता हुआ दिखेगा, प्लस बॉलिंग भी करवा रहा है ये प्लेयर, और हो सकता है कि भैया बॉलिंग, क्योंकि इसकी इकोनॉमिकल बॉलिंग है, बिल्कुल बहुत तगड़ी तरीके से ये रन रोक रहा है, पर विकेट्स नहीं चटकाई हैं वो अलग बात है। होरंकर की अगर मैं बात करूँ, ये आपको तीसरे चौथे नंबर पर दिखाई देगा। रूबल पाठक हमारे पास है, हो सकता है ड्रॉप कर दे इस प्लेयर को टीम। फिर उसके बाद आदित्य अरोड़ा हमारे पास है।
इस प्लेयर का भी कुछ पक्का नहीं है खेलेगा या नहीं खेलेगा। उस्मान सरवार अगर खेलता है तो भैया बहुत तगड़ा ऑप्शन हमारे लिए, कंसिस्टेंसी से विकेट चटका रहा है अपनी टीम के लिए। उसके बाद ए हुसैन हमारे पास है और यहाँ पर अगर आप देखोगे आज कुछ ज़्यादा चेंजेस आपको दिखाई नहीं देंगे और यहाँ पर बॉलिंग भी आपको सेटल्ड ही दिखाई देगी, ऐसा नहीं कि किसी कोई भी बॉलर आके बॉलिंग करवा देगा। ए हुसैन हमारे पास बॉलर है, उस्मान सरवार हमारे पास बॉलर है, आदित्य अरोड़ा बॉलर है, प्लस यहाँ पर जहूर सबीर आपको बॉलिंग करते हुए दिखेंगे और जे जेड हुसैन, ये पांच बॉलर हैं, ये पाँच से छः बॉलर हैं, यही आपको करते हुए दिखेंगे। हो सकता है आदित्य अरोड़ा को टीम ना खिलाए। फिर उसके बाद आशिक हुसैन हमारे पास है, इसने भी भैया कंसिस्टेंसी से विकेट चटकाई है। आई शेख हो सकता है ये आपके लिए ग्रैंड लीग की चॉइस है, स्मॉल लीग की है नहीं, पहली बात तो ये। शब्बीर की अगर मैं बात करूं तो भैया पिछले मैचेस में खेले नहीं है, पिछला मैच भी नहीं खेला शब्बीर, पर यहाँ पर सेमीफाइनल में हो सकता है ये मैच खेले और यहाँ पर ये हो क्या सकता है, वैसे खेलेगा ही क्योंकि one of the best player अपनी टीम का है ये। उसके बाद यहाँ पर अगर आप देखो तो बॉलिंग डिपार्टमेंट में आपको सारी की सारी परफॉर्मेंस दिख जाएगी। आई खान हमारे पास हैं, यहाँ पर ये आई खान नहीं खेलेगा, मुझे नहीं लगता खेलेगा। आई शेख भी नहीं खेलेगा आज का मैच, ये दोनों प्लेयर नहीं खेलेंगे। एम गुलामी आपको एक आधा ओवर करवाता हुआ दिख जाएगा। ए आरिफ आपको एक आधा ओवर करवाता हुआ दिखाएगा। ए हुसैन हमारे पास है। फिर उसके बाद हमारे पास जो मेन बॉलर हैं वो तो यहाँ पर हैं ही नहीं। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ जेड हुसैन आपको और जेड हुसैन और जेड शब्बीर भी आपको बॉलिंग करवाते हुए दिखेंगे। और उस्मान सरवार पिछले मैच में खेले पर इनसे बॉलिंग नहीं करवाएगी। वो ये दूसरे प्लेयर्स को अभी ट्राई कर रहे हैं, अभी मेन प्लेयर को ट्राई इन्होंने करा नहीं है, पर वो ये है कि भैया उस्मान सरवार आपको ये तीन बॉलर ऐसे हैं जो आपको आज के मैच में बॉलिंग करवाते हुए दिखेंगे और विकेट भी चटकाते हुए दिखेंगे, तो उस हिसाब से हमें देख कर ये चलना है। सारी की सारी डिटेल अभी हम डिस्कस कर चुके हैं, अभी जो हम यहाँ पर टीम की बात कर लेते हैं। टीम की बात करने से पहले जिन भाइयों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है वो सब्सक्राइब कर लें और जिन भाइयों ने वीडियो लाइक नहीं करी है वो लाइक कर दें, क्योंकि ऐसी वीडियोस और भी आती रहेंगे आपके लिए इस चैनल पर। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ आपके पास विकेट कीपिंग सेक्शन में प्लेयर्स कौन कौन से भैया बहुत ज़्यादा प्लेयर्स हैं, पांचों के पांचों प्लेयर हो सकता है पांचों के पांचों खेलते हुए आपको दिख जाए। बी पाटिल आपको playing 11 में दिखाई देगा, सीधी सीधी बात है। ए शाह आपको बैटिंग मतलब दिखाई देगा विकेट कीपिंग सेक्शन में खेलता हुआ। आदिल असगर आपको खे, खेलता हुआ दिखाई देगा। एच होरंकर और ए ज़फ़र, हो सकता है ए ज़फ़र ड्रॉप कर दिया जाए, एच होरंकर खेला खिलाया जाए। एच होरंकर आपको तीसरे चौथे नंबर पर बैटिंग करता हुआ दिखेगा। आदिल असगर आपको ओपन करता हुआ दिखेगा। बी पाटिल आपको पाँचवें नंबर पर आता हुआ दिखेगा और ए शाह आपको अगर खेलता है तो तीसरे या चौथे नंबर पर दिखेगा। तो आदिल शाह हमारे लिए वैसे आदिल असगर यहाँ पर सेफ रहेगा, पर एच होरंकर के साथ भी आप जा सकते हो अगर आप छः पाँच की टीम बनाना चाहते हो, छः LKP के और पाँच यहाँ पर सी साइड सी सी के। यहाँ पर अगर मैं बात करूँ बैटिंग ऑप्शन में, एम गुलामी आपके लिए एक मस्ट चॉइस होना चाहिए, क्योंकि ये प्लेयर जो है आपको बैटिंग करके भी देगा प्लस बॉलिंग भी करके देगा। उमर चौधरी ओपन करता हुआ आपको दिख जाएगा। उसके बाद यहाँ पर एस गंगावर को पिछले मैच में खिलाया गया था, उन्नीस रन इसने मारे, हाईएस्ट स्कोरर अपनी टीम का पिछले मैच का, पर यहाँ पर मुझे नहीं लगता खेलता हुआ आपको दिखेगा। एस खान आपको जो है ओपन ही करता हुआ दिखेगा। फिर उसके बाद एस मूर्ति नहीं, बहुत कम चांसेस हैं ये प्लेयर खेलेगा। उसके बाद अगर मैं बात करूँ तो ए नायक और ए मुश्ताक दोनों के दोनों प्लेयर बैटिंग भी करेंगे बॉलिंग भी करेंगे, तो ये हमारे लिए ज़्यादा सेफ रहेंगे। उसके बाद अगर मैं बात करूँ एम मोइज़, जेड शब्बीर, फिर उसके बाद एम मुश्ताक, फिर उसके बाद अरफान अरीफ, फिर उसके बाद जेड हुसैन और पी और पुनीत हमारे पास हैं। ये पांचों के पांचों प्लेयर हो सकता है आपको खेलते हुए दिख जाएं। और आप पांच प्लेयर यहाँ पर तो आप चार ही ले सकते हो, तो मुझे लेने आप पांच और मैं कहाँ खेलूँगा, मैं खेलूँगा मैच ऑन पे, क्योंकि भैया वहीं पर आप पांच ऑलराउंडर ले सकते हो और वहीं पर आप आराम से जीत सकते हो। यहाँ पर एम मोइज़ मत ड्रॉप करना, अगर करना चाहो तो एम मोइज़ ड्रॉप कर सकते हो, पर वही है भैया मैं तो शायद ना ही करूँ एम मोइज़ को ड्रॉप। फिर उसके बाद एम मुश्ताक, पुनीत, और उसके बाद यहाँ पर आपको एक और जो आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना पड़ेगा। अगर आप देखो जेड हुसैन और जेड शब्बीर के बिल्कुल सेम पॉइंट हैं। जेड हुसैन और जेड शब्बीर आपको दोनों के दोनों बॉलिंग करते हुए दिख जाएंगे, तो जेड शब्बीर आपको ज़्यादा इकोनॉमिकल भी दिखेगा, इस हिसाब से मैं जेड शब्बीर को लेकर जाऊँगा। यहाँ पर पांच अगर आपके पास ऑप्शन है, जैसे मैच ऑन पे मैं कह रहा हूँ, तो यहाँ पर जेड हुसैन लेकर जाओ या तो ए आरिफ लेकर जाओ। ए आरिफ थोड़ा आप ग्रैंड लीग के लिए रख सकते हो, स्मॉल लीग के लिए नहीं। जेड हुसैन आप स्मॉल लीग के लिए रख सकते हो। उसके बाद अगर बॉलिंग डिपार्टमेंट की हम बात करूँ, आदित्य अरोड़ा अगर खेलता है तो बहुत बढ़िया प्लेयर है। उस्मान सरवार, फिर उसके बाद एम अरशद। एम अरशद आप ड्रॉप नहीं कर सकते क्योंकि कंसिस्टेंसी से आपको प्लेयर बॉलिंग करवाता हुआ दिखेगा। ए हुसैन हमारे कंसिस्टेंसी से बॉलिंग करवाता हुआ दिखेगा। ये चार प्लेयर ही आपके पास है यहाँ पर बॉलिंग डिपार्टमेंट है। उसमें से ही मुझे लगता है आदित्य अरोड़ा खेलता खेलेगा ही नहीं ये मैच, तो यहाँ पर आपको ये तीन ही प्लेयर लग रह जाएंगे आपके पास सेलेक्ट करने के लिए। बैटिंग सेक्शन जैसे मैंने आपको बताया जो आपके पास रहेगा, तो अभी जो है यहाँ पर हम टीम के बाद डिस्कस कर लेते हैं। सबसे पहले मैच ऑन की टीम हम देखेंगे। आदिल असगर हमारे पास है, आमिर हमारे पास है, अंकित नायक है, फिर उसके बाद एम गुलामी है, मुशाद, दोनों मुशाद रखे हैं मैंने, मतलब एम मोइज़ और एम मुशाद। फिर उसके बाद पुनीत रखे हैं, शबीर रखे हैं और जेड हुसैन रखे हैं, जैसे मैंने आपको वहाँ पर बताया था। मोहम्मद रखे हैं और यहाँ पर मोहम्मद अरशद और यहाँ पर उस्मान सरवार। यहाँ पर कप्तान वाइस कप्तान आपको रखना कौन है? एम गुलामी आपको ओपन करता हुआ भी दिख जाएगा, मतलब ऊपर ही आएगा बैटिंग करने के लिए, प्लस साथ में आपको बैटिंग बॉलिंग करता हुआ भी दिख जाएगा। तो उस हिसाब से अगर आप देखो तो ये प्लेयर भी बढ़िया रहेगा आपके लिए कप्तान के लिए। पुनीत एज अ वाइस कप्तान या तो ए मुश्ताक या ए नायक एज अ वाइस कप्तान आपके लिए बहुत तगड़ा रहेगा। स्मॉल लीग में आप ये टीम यूज़ कर सकते हो। एम गुलामी की जगह कप्तान अगर आप रखना चाहो तो शब्बीर को रख सकते हो या तो जेड हुसैन को रख सकते हो। ये दोनों प्लेयर भी आपको बहुत तगड़े करते हुए दिखेंगे। यहाँ पर मैं सात चार का टीम लेकर गया हूँ, पर छः पाँच की भी आप बहुत आसानी से बना सकते हो भैया। आदिल को ड्रॉप करके होरंकर को लेकर जाओ और वहाँ पर आप छः पाँच की टीम बना सकते हो। यहाँ तो अंकित और आमिर मैं अभी तक यही मान के चल रहा हूँ कि दोनों के दोनों प्लेयर खेलेंगे। अगर नहीं खेलता है कोई एक प्लेयर तो हमारे लिए थोड़ी सी आसानी हो जाएगी छः पाँच की टीम बनाने में। तो ये हमारे लिए स्मॉल लीग की टीम है, जैसे मैंने आपको बताया तो स्मॉल लीग में मैं ज्वाइन कर लेता हूँ। आज मैं सोच रहा हूँ भैया थोड़ी महंगी सी ज्वाइन करते हैं क्योंकि सेमीफाइनल है। तो यहाँ पर हम जो ज्वाइन करेंगे वो कर लेते हैं, ऐसी क्या करते हैं, अट्ठाईस सौ वाली ज्वाइन कर लेते हैं। यहाँ पर अट्ठाईस सौ वाली हम ज्वाइन कर चुके हैं। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दूसरी टीम की, तो इसी की दूसरी टीम अभी पहले हम डिस्कस कर लेते हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे शब्बीर को मैंने कप्तान रखा है, वाइस कप्तान आमिर मुश्ताक रखे हुए हैं, फिर उसके बाद होरंकर रखे हुए हैं, अंकित रखे हुए हैं, गुलामी रखे हैं, उमर चौधरी मैंने इसीलिए रखे हुए हैं यहाँ पर इस टीम में क्योंकि भैया मुझे लग रहा है ये प्लेयर ओपन करेगा और थोड़ा बहुत बढ़िया कर सकता है। फिर उसके बाद मोहम्मद दोनों के दोनों पुनीत मैंने रखे हैं, फिर उसके बाद ए हुसैन है और यहाँ पर मोहम्मद मुशाद हैं। तो थोड़े बहुत चेंजेस आपको यहाँ पर दिखाई देंगे। कप्तान जो मैंने चेंज करा और वाइस कप्तान यहाँ पर चेंज करा है। स्मॉल ग्रैंड लीग के लिए टीम है, स्मॉल ग्रैंड लीग में हमें बहुत बढ़िया बहुत तगड़ी परफॉर्म करती हुई दिखेगी। ड्रीम इलेवन की टीम की अगर मैं बात करूं, एम मुसाब एज अ कप्तान रखे हैं, एम गुलामी एज अ वाइस कप्तान, असगर रखा हुआ है, ए मुश्ताक, ए नायक, जेड हुसैन, एम एम मोइस, पुनीत, फिर उसके बाद उस्मान सरवार, ए हुसैन और एम मुशाद। यहाँ पर जब मैं आपको बता ही चुका हूँ भैया, अगर आप देखो तो एम मुशाद अगर आप कप्तानी से ड्रॉप करना चाहो ड्रॉप कर सकते हो। उसकी जगह जो है जैसे मैंने मैच ऑन पर रखा है वैसे ही आप रख सकते हो। मैच ऑन का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा। प्लस आप जो है मेरे referral code डालते हो तो सौ रुपये आपको बोनस, प्लस साथ में Giveaway में चांसेस। यहाँ पर एम गुलामी को अगर आप चाहो तो भैया कप्तान रख सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। वाइस कप्तान अगर आप चाहो तो ए नायक या तो ए मुश्ताक, क्योंकि दोनों के दोनों आपको बैटिंग प्लस बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, तो उस हिसाब से मैं आपको बता रहा हूँ। उसके बाद अगर मैं देखूँ तो यहाँ पर आपको ये तीनों के तीनों प्लेयर बॉलिंग करते हैं। यहाँ पर अगर आप देखो मैंने इसके सारे के सारे बॉलिंग ऑप्शन ट्राई कर लिए हैं। यहाँ पर ये दोनों प्लेयर आपको बॉलिंग करता हुआ दिख जाएगा, ये प्लस ये बैटिंग भी ये कर लेगा। जेड हुसैन अगर ऊपर आ जाए तो बैटिंग कर लेगा, पर यहाँ पर एक बैट्समैन ऑप्शन हमारे पास छूट रहा है इस टीम का, तो यहाँ पर एच होरंकर आप लेकर चले जाओ भैया, वो आपके लिए कुछ ठीक ठाक कर सकता है। अब यहाँ पर अगर मैं बात करूँ दूसरी टीम की, तो यहाँ पर आ, कप्तान जो मैंने रखे हैं जेड शब्बीर रखे हैं, पुनीत मैंने रखे हैं वाइस कप्तान, होरंकर, उस्मान चौधरी, एम गुलामी, ए मुश्ताक, फिर उसके बाद यहाँ पर एम मोइज़, एम मुस्ताफ, फिर उसके बाद उस्मान सरवार, ए हुसैन और एम अरशद। ये पूरी की पूरी टीम हमें ग्रैंड लीग में बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखेगी। ग्रैंड लीग फेवरेबल ये टीम है हमारे लिए। मैच ऑन की तीसरी और आखिरी टीम की मैं बात करूँ तो ये हमारे लिए ग्रैंड लीग टीम है। यहाँ पर ए आरिफ एज अ कप्तान रखे हुए हैं, अंकित नायक एज अ वाइस कप्तान, एच रंकर, आमिर रखे हुए हैं, फिर उसके बाद एम गुलामी, उमर चौधरी, फिर उसके बाद दोनों मोहम्मद रखे हुए हैं, फिर उसके बाद पुनीत रखे हुए हैं। यहाँ पर मोहम्मद मैंने अरशद रखे हुए हैं और यहाँ पर उस्मान सरवार। ये पूरी की पूरी ग्रैंड लीग फेवरेबल टीम है। ग्रैंड लीग में हमें बहुत बढ़िया परफॉर्म करती हुई दिखेगी। यहाँ पर आप ही के सामने जो मैं तीनों टीम्स के साथ ग्रैंड लीग ज्वाइन कर लेता हूँ। यहाँ पर मैं आपको बता दूँ भैया, आपको जो है सौ रुपये बोनस मिलेगा अगर आप मेरे referral link से जाते हो और प्लस referral code मेरा डालते हो। उसके बाद अगर मैं बात करूँ Giveaway में आप पार्ट ले सकते हो। Giveaway आपको अगर अभी तक समझ नहीं आया तो आपको जो है Telegram पर Giveaway समझा दिया जाएगा दोबारा से। तो इस वीडियो के लिए बस इतना ही। चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो लाइक कर दीजिएगा और बेल आइकन दबा दीजिएगा, क्योंकि ऐसी वीडियोज़ और भी आती रहेंगी आपके लिए इस चैनल पर।